नमस्कार, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल यूनिवर्स क्लासेस में। मैं हूँ राम सिंह, आप सभी साथियों का स्वागत करता हूँ। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे Application के ऊपर, यानी कि शिकायत पत्र। प्रधानमंत्री आवास योजना में गड़बड़ी होने पर जिलाधिकारी को आप शिकायत पत्र कैसे लिखेंगे, आज उसी के रिगार्डिंग बात करेंगे। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं। एक अच्छा लेटर लिखने के लिए अच्छे शब्दों का होना बहुत ही आवश्यक है, जिससे जिसको आप पत्र लिख रहे हैं उस पर एक अच्छा प्रभाव पड़ता है और आपका जो है सुनवाई जल्दी होता है। सबसे पहले शुरुआत करेंगे सेवा में। आप सभी को मालूम है, सेवा में श्रीमान जिलाधिकारी महोदय, आप जिस भी स्टेट में रहते हो, आप जिस भी ज़िले में लिखना चाहते हो, जिस किसी भी ज़िले को, तो आपका आप एड्रेस लिखेंगे। जैसे मैंने एग्जाम्पल के लिए लिखा है गोरखपुर, तो आप जहाँ भी लिख रहे हैं, मान लीजिए आप उत्तराखंड के हैं, आप आप उत्तराखंड के किसी एक ज़िले में जिलाधिकारी को पत्र लिख रहे हैं, तो आप वहाँ का पता लिखेंगे। जैसे मैंने यहाँ लिखा हुआ है कार्यालय पता लिखें। इतना लिखने के बाद आप नीचे आएंगे और लिखेंगे प्रधानमंत्री आवास योजना में गड़बड़ी के संबंध में, ये आपका विषय होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद आप आएंगे नीचे लिखेंगे महोदय, सविनय निवेदन है कि प्रार्थी आप अपना पूरा नाम और पूरा पता लिखेंगे। उसके बाद का निवासी हूँ महोदय, मैं आपको इस पत्र के माध्यम से सूचित करना चाहता हूँ कि मोहनापुर, मैंने एक एग्जाम्पल लिया हुआ है, आप जिस भी पंचायत में या फिर जिस भी गांव का आप दे रहे हैं वहाँ का नाम लिखेंगे। पंचायत के विभिन्न गांवों में प्रावधानों की अनदेखी करके, इतना लिखने के बाद करके प्रधानमंत्री आवास का निर्माण कराया जा रहा है, जिसमें भारी अनियमितता बरती जा रही है। योजना का लाभ ज़रूरतमंदों व योग्य व्यक्तियों को न देकर स्थानीय जनप्रतिनिधि अपने करीबी और सक्षम लोगों को दे रहे हैं, जो पूर्णतः गलत है। अतः श्रीमान जी से निवेदन, विनम्र निवेदन है कि मामले की जांच करवाकर दोषी पर सख्त कार्रवाई की जाए की जाए और हम सदा आपके आभारी रहेंगे। कार्रवाई की जाए, सदा यहाँ पर लिखना लिखा होगा, हम सदा आपके आभारी रहेंगे। नीचे लिखेंगे आप सधन्यवाद, डेट लिखेंगे जिस भी डेट में आप लिख रहे हैं, मान लीजिए आप पंद्रह दो दो हज़ार इक्कीस को लिख रहे हैं या जब भी लिख रहे हैं। फिर भवदीय, अपना नाम, पूरा पता, आप यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर भी आप लिख सकते हैं, जिससे मालूम चलेगा कि आपको कोई बात करने की ज़रूरत है तो आपसे बात की जा सके। तो दोस्तों ये रहा Application जिलाधिकारी शिकायत पत्र कैसे लिखें। उम्मीद करते हैं पसंद आएगा। पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। एक और ज़रूरी बात, बहुत बार ऐसा होता है कमेंट करके पूछा जाता है कि कैसे करना है। मैं पूरा फॉर्मेट बता देता हूँ, आप अपनी समस्या अपने अनुसार इसमें परिवर्तित करके भी लिख सकते हैं, या फिर आप जैसे जैसे संतुष्ट हों उस तरह से आप लिख सकते हैं। चलिए, धन्यवाद।